Hi guys, welcome back to my channel that GlamUp Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी फुल बॉडी वाइटनिंग रेमेडी जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बना सकते हैं, ग्लोइंग बना सकते हैं और SPOTLESS बना सकते हैं। और ये एक फुल बॉडी वाइटनिंग रेमेडी है। तो अगर आपको लगता है कि आपके हैंड्स पर, लेग्स पर, आपकी गर्दन पर, कोहनी पर, घुटनों पर बहुत ज़्यादा डार्कनेस हो गई है, तो ये रेमेडी आपकी पूरी बॉडी की डार्कनेस को रिमूव करके आपकी बॉडी को वाइट एंड ब्राइटन और ग्लोइंग बनाएगा। साथ ही साथ इस रेमेडी को आप अपने फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके फेस पर एक्ने पिंपल्स की, दाग धब्बों की, पिगमेंटेशन, टैनिंग की प्रॉब्लम है तो ये सारी प्रॉब्लम्स दूर होगी और आपको white and bright and glowing skin मिलेगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको जिन जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी मैं आपको बताती हूँ। इसको बनाना बहुत ही ईजी है। सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी चंदन पाउडर की। चंदन पाउडर आपके स्किन से दाग धब्बों को दूर करेगा और आपकी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बनाएगा। उसके बाद हमें चाहिए शुगर पाउडर। आप शुगर पाउडर ले लीजिए। शुगर पाउडर आपकी स्किन को डीपली क्लीन करेगा। ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है हमारी स्किन के लिए। उसके बाद हमें चाहिए टर्मरिक पाउडर। टर्मरिक पाउडर हमारी स्किन से दाग धब्बों को और डार्कनेस को दूर करेगा। उसके बाद हमें चाहिए लेमन। लेमन में SKINWHITENING एजेंट होता है जिससे हमारी स्किन वाइट एंड ब्राइटन होती है। और लास्ट इंग्रेडिएंट हमें चाहिए रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। बात करते हैं कि अब हमें इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है। इसको बनाना बहुत ही इजी है। सबसे पहले आपको एक क्लीन बोल लेना है जिसमें आपको कम से कम एक से डेढ़ चम्मच चंदन पाउडर ऐड करना है। चंदन पाउडर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारी SKINWHITENING के लिए। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच शुगर पाउडर ऐड करेंगे। शुगर पाउडर डालने के बाद मैं इसमें एक चौथाई चम्मच टर्मरिक पाउडर ऐड करूँगी। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच लेमन जूस ऐड करेंगे यानी नींबू का रस। नींबू का रस ऐड करने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे जैसे जैसे मिक्स करेंगे ये बहुत ही ज़्यादा थिक पेस्ट बन जाएगा। तो मैं इसमें धीरे धीरे करके मिल्क ऐड करूंगी। आपको इसमें कच्चा दूध डालना है और आप धीरे धीरे करके इसमें दूध ऐड करें ताकि एक स्मूथ क्रीमी पेस्ट तैयार हो जाए जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके, आपकी बॉडी पर अप्लाई हो सके। और आपको इसे काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेना है और आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट स्मूथ क्रीमी पेस्ट तैयार हो गया है और हमारी DIY full body whitening remedy एकदम रेडी हो चुकी है। अब मैं बात करती हूँ कि इसको किस तरीके से यूज़ करना है। इसको यूज़ करना भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप जो भी रेमेडी अपने फेस पर, अपनी बॉडी पर यूज़ करें, सबसे पहले आपको अपना फेस अच्छे से क्लीन कर लेना है ताकि आपके फेस पर जो भी डस्ट है, डर्ट है, वो अच्छे से रिमूव हो जाए। और उसके बाद आप इसे ब्रश की हेल्प से अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लीजिए।
मैंने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है। आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेंगे, दाग धब्बों को, एक्ने पिंपल्स, पिगमेंटेशन, टैनिंग की प्रॉब्लम, सारी प्रॉब्लम्स आपके फेस की दूर होगी और आपको वाइट एंड ब्राइटन और GLOWING SKIN मिलेगी। और अगर आप इसे अपनी पूरी बॉडी पर अप्लाई करते हैं तो अगर आपको लगता है आपके हैंड्स पर, लेग्स पर, जहाँ पर भी आपकी बॉडी पर डार्कनेस है वो भी कुछ ही दिनों के अंदर दूर हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर ब्रश की हेल्प से अपने हैंड्स पर इसे अप्लाई कर रही हूँ। आप इसे अपनी पूरी बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके से आपको अपने पूरी बॉडी पर इसे अप्लाई कर लेना है और उसके बाद आपको नींबू लेना है। जो हमने लेमन इसमें यूज़ किया था उसको आपको फेंकना नहीं है, उससे आपको अपने पूरी बॉडी की अच्छे से मसाज करनी है। ये देखिए, इस तरीके से मसाज करने से आपकी बॉडी की डार्कनेस कुछ ही दिनों में दूर हो जाएगी। और वैसे भी नींबू तो SKINWHITENING एजेंट होता ही है, जिससे हमारी स्किन की डार्कनेस दूर होगी और हमारी स्किन वाइटन, ब्राइटन और ग्लोइंग होगी। तो कम से कम आपको 2 से 3 मिनट तक अच्छे से लेमन की हेल्प से मसाज करनी है। उसी तरीके से आप अपने फेस पर भी लेमन की हेल्प से अच्छे से मसाज कर लीजिए। कम से कम आपको 2 से 3 मिनट तक अच्छे से मसाज कर लेनी है और उसके बाद इसे सूखने के लिए छोड़ देना है। जब ये अच्छे से सूख जाए तब आपको अपना फेस और अपनी बॉडी, जहाँ पर भी आपने इस रेमेडी को अप्लाई किया है, आप अपना फेस अच्छे से वॉश कर लीजिए। तो ये अच्छे से सूख चुका है। अब मैंने अपना फेस अच्छे से वॉश कर लिया है। तो आप देख सकते हैं इसके पहले ही यूज़ से मेरी स्किन पर कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, मेरी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर नज़र आ रही है और अब मेरे हैंड्स भी कितने ज़्यादा क्लियर नज़र आ रहे हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपकी बॉडी पर कहीं पर भी डार्कनेस है, आपके फेस पर बहुत ज़्यादा एक्ने, पिंपल्स, पिगमेंटेशन, टैनिंग की प्रॉब्लम है, तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। आपको इस रेमेडी के 100% रिजल्ट्स मिलेंगे। और इस रेमेडी को अगर आपको इसके बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आप इसे वीक में 3 से 4 बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।